चलिए शुरू करते हैं। आज भारतीय संसद की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं? भारतीय संसद की, जो कि आधा टॉपिक हो चुका था। कुछ वजह से कल वीडियो जो है एक ही अपलोड हुए थे क्योंकि कुछ तबीयत खराब थी, इसलिए फास्ट चलेंगे जो कि मैंने बताया। तो चलिए फास्ट चलेंगे, वन लाइन पढ़ेंगे और आंसर का जवाब देंगे, क्योंकि आज पढ़ेंगे भारतीय संसद, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, क्योंकि इससे जितने भी क्वेश्चन आएंगे आपको क्रैक करने में आसानी होगी। आप लोग ध्यान रखिएगा। जितने भी स्टूडेंट हैं, मेरे दोस्त हैं, मेरे जितने भी फैमिली सब्सक्राइबर फैमिली हैं, सबको धन्यवाद दिल से याद रखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। भारत की संघीय व्यवस्थापिका है को किस नाम से जाना जाता है? तो भारत की संघीय जो व्यवस्थापिका को किस नाम से जानते हैं? तो संसद के नाम से जानते हैं। क्या किस नाम से जानेंगे? संसद के नाम से। भारतीय संसद के कितने सदन होते हैं? दो सदन होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा होते हैं। अगर आपसे पूछ दे कि भारतीय संसद के कितने सदन होते हैं तो लोकसभा राज्यसभा होते हैं। अगर आपसे और पूछ दे कि भारतीय संसद को लोकप्रिय सदन कौन सी है तो लोकसभा, जिसे हम निम्न सदन भी कहते हैं, निचला सदन भी कहते हैं। भारतीय संसद के अस्थायी सदन आपसे पूछे, और ये पूछता भी है, आप भी जानते हैं, तो अस्थायी सदन की बात करेगा तो राज्यसभा को याद रखेंगे, क्योंकि इसे अपर भी कहा जाता है और उच्च सदन भी कहा जाता है। आप इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे कि भारतीय संसद के किस सदन को प्रतिनिधि सभा भी कहा जाता है, तो लोकसभा को कहते हैं। तो प्रतिनिधि सभा मतलब कि पब्लिक से डायरेक्ट पब्लिक की बात करता है, मतलब मत देने की अधिकार में लोकसभा के लोग, प्रधानमंत्री सब जो है लोकसभा में आते हैं। तो ऐसे आप याद कर सकते हैं, आपका याद करने का तरीका अपना अपना होता है। संसद के अभिन्न भाग किसे कहा जाता है? तो राष्ट्रपति को कहते हैं। अभिन्न अंग की बात होगी तो हम जानते हैं किसका राष्ट्रपति होते हैं, संसद का अभिन्न अंग, मतलब इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर चलते हैं, अगर आगे देखें, ध्यान से देखेंगे कि संसद का निम्न सदन और उच्च सदन क्रमशः क्या है, तो मैंने बताया था कि निम्न सदन लोकसभा, उच्च सदन हमारा राज्यसभा। ठीक है, दो सदन था जो कि इंपॉर्टेंट था, लोकसभा राज्यसभा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संसद में कितने अंग होते हैं? तो तीन होते हैं, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति मेन भूमिका में होते हैं। तो भारतीय संसद के कितने अंग? तो याद रखिएगा तीन अंग, जो कि लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। सदन अगर पूछे तो दो सदन, लोकसभा, राज्यसभा। अगर अंग पूछे तो तीन, लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति। ठीक है, अंग पूछे तो क्लियर कर दिया मैंने। अब आर्टिकल पूछेगा इसमें तो इंपॉर्टेंट है। तो भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में, देखिएगा, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि संघ के लिए एक संसद होगी? संघ के लिए क्या होगी? एक संसद होगी, जो राष्ट्रपति और दोनों सदनों मिलकर, दोनों सदन राज्यसभा लोकसभा मिलकर आर्टिकल 79 में इसे रखा गया है। किसमें चर्चा थी? आर्टिकल 79 में, जो कि अनुच्छेद से पूछा। तो अगर आपसे पूछे कि संघ के लिए एक संसद होगी, एकदम सही है, जिसमें राष्ट्रपति और दोनों सदन जो कि लोकसभा राज्यसभा होंगे, जो कि किस आर्टिकल में बात कही गई है? तो 79 में आर्टिकल में कही गई है, अनुच्छेद में कही गई।
आगे सवाल पूछता है भारतीय संसद के किस अंग को सदन का प्रथम सदन कहते हैं? तो हम जानते हैं संसद का अगर अंग में से पूछे प्रथम संसद की बात करेगा तो याद रखिएगा लोकसभा प्रथम है। सेकंड हमारा आता है राज्यसभा, जो कि ऊपर सदन कहते हैं। तो भारतीय संसद के किस अंग को द्वितीय सदन कहते हैं? तो राज्यसभा को कहते हैं। प्रथम लोकसभा। याद रखिएगा बहुत कंफ्यूजन होता है इसमें, बहुत लोग टिक आउट करके गलत आ गए हैं, ऑफलाइन वाले भी, और मैं ऑफलाइन वाले की बात कर रहा हूँ। तो याद रखिएगा इसमें ध्यान रखेंगे कि राज्यसभा ही द्वितीय सदन है और लोकसभा प्रथम सदन है, ये हमेशा ध्यान रखिएगा। दिखता है कि राज्यसभा अपर है तो पहला होगा और लोकसभा द्वितीय, ये सबकी कंफ्यूजन नहीं है किस किस का, और कोई खराबी नहीं है, कंफ्यूजन हो ही जाता है। आगे चलेंगे, संसद को भंग करने का अधिकार किसके पास है? भाई प्रेसिडेंट के पास होगा, राष्ट्रपति के पास होगा, है कि नहीं? चलिएगा, संसद में कितने सत्र होते हैं? अब सत्र, सदन पढ़ लिए 2, ठीक है, अंग पढ़ लिए 3, है ना, राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा पढ़ लिए। अब पढ़ेंगे संसद के सत्र, सत्र पढ़ेंगे 3, क्योंकि बजट सत्र, मानसून सत्र और शीतकालीन सत्र, 3 सत्र होते हैं और तीनों सत्र इंपॉर्टेंट होते हैं। तब अगर पूछे संसद में कितने सत्र होते हैं तो बजट सत्र, मानसून सत्र और शीतकालीन सत्र होते हैं। अगर आपसे पूछे संसद के 2 क्रमिक अधिवेशनों के बीच अधिकतम कितने समय अंतराल अनुमानित होती है, तो याद रखिएगा 6 माह। 6 माह जरूर होता है समय अंतराल। अगर आप पूछे दोनों सदनों अधिवेशनों के अगर बात करें तो उसके बीच के अंतराल पूछे तो 6 माह याद रखिएगा, 6 महीने याद रखेंगे, 6 मंथ याद रखेंगे। भारतीय संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक, दोनों सदन की संयुक्त बैठक मतलब राज्यसभा लोकसभा की बात करता है, उसमें अगर पूछे किस संबंध से होता है तो जानते हैं लोकसभा राज्यसभा में जो विधेयक होते हैं, वित्तीय विधेयक और साधारण विधेयक, दोनों के लिए होता है, याद रखिएगा संयुक्त बैठक। तो वित्तीय विधेयक और साधारण विधेयक के लिए होता है, याद रखिएगा। आगे सवाल आपसे पूछेगा साधारण विधेयक से संबंधित गतिरोध को दूर करने के लिए संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाते हैं, तो कौन बुलाता है? राष्ट्रपति बुलाएगा। कौन बुलाएगा? तो राष्ट्रपति बुलाएगा, यह हमेशा ध्यान रखिएगा। स्वतंत्र भारत के संसदीय इतिहास में अभी तक कितनी बार संयुक्त बैठक हुई है? तो संयुक्त बैठक अभी तक में इतिहास से लेकर अभी तक में 3 ही बार हुए हैं संयुक्त बैठक। कितनी बार? 3 ही बार हुए हैं, ये हमेशा याद रखिएगा। भारतीय संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? देखिए बुलाने वाला कौन होता है? राष्ट्रपति। अगर अध्यक्षता की बात होगी तो लोकसभा अध्यक्ष होंगे, याद रखिएगा। ये चीज बहुत ही कंफ्यूजन करता है, पूछता है कि राष्ट्रपति और लोकसभा दे देगा, लोकसभा स्पीकर, तो आप टिक लगा के क्या आते हैं, कभी कभी राष्ट्रपति लगा के कोई कोई आ जाता है, कोई कोई लोकसभा अध्यक्ष, तो कंफ्यूजन दूर कर लीजिए। अगर बैठक बुलाने की बात होगी तो राष्ट्रपति बुलाएगा, अगर अध्यक्षता करने की बात होगी तो हमारा लोकसभा अध्यक्ष करेगा। बस खत्म, बस खत्म, <laughs> खत्म बोल दिया, खत्म।
भारतीय संसद के संयुक्त बैठक को कौन संबोधित करेगा? संबोधित करना हो या बुलाना हो, या उसके मतलब संबोधित करना मतलब बुलाने के सेंस में होता है तो राष्ट्रपति करेगा। अध्यक्षता की बात होगी तो लोकसभा अध्यक्ष ही करेंगे और कोई नहीं करेंगे, ठीक है। अब नहीं रहेंगे तो बहुत उपाय है। संविधान संशोधन प्रस्तावना के संबंध में दोनों सदनों में मतभेद होने की स्थिति में क्या होगा? प्रस्ताव जो है गिर जाएगा। अगर दोनों संविधान संशोधन अगर हो, उसमें मतभेद हो जाए, मतभेद होने की बात संभावना हो तो प्रस्ताव जो है गिर जाएगा, मतलब एक तरह से हट जाता है, ठीक है। आगे चलते हैं, यहाँ पे उसका प्रश्न नीचे है, ठीक है, यहाँ पे है ना, प्रस्ताव गिर जाता है। उसके बाद से आगे का क्वेश्चन, आगे का क्वेश्चन देखिए, संसद की कार्यवाही सूची में प्रथम विषय होता है तो प्रश्नकाल होता है। तो अगर पूछते संसद की कार्यवाही सूची में प्रथम विषय कौन सा है तो प्रश्नकाल कहलाता है। अगर आपसे पूछे कौन सी प्रथम संसदीय प्रणाली को भारत की देन है तो शून्यकाल को बोला जाता है। तो प्रथम बोल रहा है मैंने, सॉरी, प्रथा संसदीय प्रणाली को भारत की देन किसे कहते हैं? शून्यकाल को कहते हैं। प्रथा की बात होगी, संसदीय की बात होगी, प्रणाली की बात होगी, then का बात करा जाएगा तो शून्यकाल को कहा जाता है। और प्रथम विषय की बात होगी, मतलब कार्यवाही सूची में संसद की कार्यवाही सूची का अगर प्रथम विषय की बात होगी तो प्रश्नकाल कहलाएंगे, क्योंकि विषय होगा, प्रथम विषय होगा तो प्रश्नकाल कहलाएंगे। और शून्यकाल कब होगा? जब संसदीय प्रथा जो होती है, संसदीय प्रणाली को भारत की देन के रूप में अगर हम कहें तो शून्यकाल को कहेंगे। आगे भी कंफ्यूजन दूर कर देंगे, ठीक है। आगे, संसद के कुल सदस्यों का कितना भाग जो है वैधानिक चैम्बर की मीटिंग बुलाने के लिए आवश्यक गणपूर्ति मतलब कोरम जो होता है तो 1/10 होता है। कितना होता है? 1/10। 1/10 याद रखिएगा क्या होता है, वैधानिक रूप से इसको चैम्बर की मीटिंग को बुलाने का भाग होना चाहिए, 1/10 जरूर होने चाहिए, नहीं तो मीटिंग नहीं हो सकता। यदि किसी साधारण विधेयक पर राज्यसभा लोकसभा के बीच गतिरोध होता है तो इसका समाधान किया जाता है। तो याद रखिएगा, इस अगर लोकसभा राज्यसभा में होगा तो संयुक्त बैठक कहलाएगा ना, क्योंकि इसे रोकने के लिए क्या होगा, संयुक्त बैठक बुलाई जाएगी। तो संसद का संयुक्त अधिवेशन द्वारा होता है, संयुक्त बैठक कहिए या संयुक्त अधिवेशन कहिए, एक ही होता है। जो कि बुलाएगा कौन, जब इन दोनों में होगा तो राष्ट्रपति बुलाएगा, और इसकी अध्यक्षता कौन करेगा, स्पीकर करेंगे। याद रखिएगा, राष्ट्रपति बुलाएंगे और स्पीकर काम करेंगे। संसद के किसी सदस्य की सदस्यता तब समाप्त समझी जाती है यदि वह बिना सदन को सूचित किए अनुपस्थित रहता है। तो याद रखिएगा, अनुपस्थित जब रहेगा तो 60 दिन के अंदर ये होगा, याद रखेंगे। संसद के किसी भी सदस्य की सदस्यता अगर तब समाप्त हो जाएगी 60 दिन तक अगर आप उसमें नहीं सम्मिलित होते हैं, अनुपस्थित रहते हैं, एब्सेंट रहते हैं तभी, ठीक है। प्रेजेंट रहेगा तो क्या दिक्कत है। एक वर्ष में कम से कम कितने बार संसद की बैठक होनी आवश्यक होती है? तो संसद की बैठक अगर साल में पूछे, 1 ईयर में पूछे तो याद रखेंगे 2 बार। तो याद रखिएगा संसद की बैठक साल में कितनी बार? 2 बार होनी आवश्यक है, जो कि समय अंतराल कितने का? 6 माह का दिख रहे थे, तो ऐसे याद कर सकते हैं अपना। विधायकों में किसका जो है एक भारतीय संसद के दोनों सदनों द्वारा अलग अलग विशेष बहुमत से पारित होना आवश्यक है? तो संविधान संशोधन विधेयक जो है अलग अलग मत से पारित होना जरूरी है, यही माना जाता है संविधान संशोधन, जो कि आर्टिकल कितना मैंने पढ़ाया था? 368, संविधान संशोधन की प्रक्रिया याद है ना। आगे सवाल है, भारतीय संसदों के वेतन का निर्णय कौन करता है? तो भारतीय संसद के वेतन का निर्णय कौन करेगा? संसद खुद करेगा, याद रखिएगा। तो संसद खुद करेगा, ये याद रखेंगे, पार्लियामेंट खुद करेगी। संसदीय प्रणाली वाली जो सरकार को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो संघीय सरकार बोलते हैं, क्योंकि संघीय सरकार इसलिए बोलते हैं क्योंकि संसद से ही है जुड़ा हुआ, और इसमें 3 जरूरी होते हैं, आप जानते हैं कौन कौन? लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति। आगे सवाल आपसे पूछेगा कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत संसद के सदस्यों के विशेष अधिकारों तथा उन्मुक्तियों को निर्धारित करता है? तो आर्टिकल 105 में इसका कहा गया है, 15 में कहा गया है, 105 में कहा गया है, याद रखिएगा। तो आर्टिकल में पूछा गया है 105 में क्या पूछा गया है बता सकते हैं? तो आप याद रखिएगा कि किसी जो अंतर्गत जितने भी संसद के सदस्य होते हैं उनके विशेष अधिकार हों या उन्मुक्त जो होते हैं उसमें निर्धारित जो होते हैं उसमें नियुक्त होते हैं, उनकी बात कहा गया है। तो याद रखिएगा 105 में, ठीक है, 105 बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कार्यपालिका किसके अधीन रहकर कार्य करती है? तो दोनों स्वतंत्र होकर कार्य करती है। तो अगर आपसे पूछते हैं कि भारतीय राजनीतिक जो व्यवस्था होती है, कार्यपालिका जो होती है किसके अधीन रहकर करती है, तो किसी के अधीन नहीं रहेगी, दोनों जो है स्वतंत्र रूप से करते हैं, इनमें कोई बंधन नहीं होता है। किसी संसद जो है सदस्य की अयोग्यता के संदर्भ में निर्णय कौन करता है? तो राष्ट्रपति करेंगे, क्योंकि राष्ट्रपति ही अभी अंग माने जाते हैं, याद रखिएगा। अयोग्यता के संदर्भ में अगर निर्णय लेना हो तो राष्ट्रपति करेंगे। भारत की संचित निधि में धन निर्गम, ठीक है, निर्गम पर किसका नियंत्रण है? तो संसद का निर्णय है, याद रखिएगा। जिसे धन जो निर्गम होते हैं, धन की बात होगी तो राष्ट्रपति का जो है मतलब ये संसद का होगा, याद रखिएगा, है ना, संसद का इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। आगे चलेगा और बहुत ही कम समय में और बहुत कम क्वेश्चन था, और उसके बाद नेक्स्ट पढ़ेंगे भारत के राष्ट्रपति और एवं उपराष्ट्रपति। तो चलिए इसे खत्म कर देते हैं, जो कि और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कैसे बनते हैं। तो भारत सरकार के निर्णय अनुसार संसद का एक सदस्य जो है अपने क्षेत्र के विकासात्मक कार्यक्रमों हेतु कितनी राशि खर्च कर सकता है? तो 5 करोड़ खर्च कर सकते हैं। अगर आप मान लीजिए कुछ जुड़े हुए हैं, नेता उता बने हुए हैं, तो अगर क्षेत्र की बात करें, विकासात्मक कार्य के बारे में काम कर रहे हैं, तो उसमें आपको 5 करोड़ मिलेगा, खर्चा करिए।
ज़्यादा करेगा तो दिक्कत है। संसद के किन सदस्यों को गैर सरकारी सदस्य कहा गया है? तो मंत्रियों के अलावा सभी संसद को गैर सरकारी सदस्य कहा गया है। तो मंत्री जितने भी होते हैं, मंत्री के अलावा मंत्रिपरिषद जितने भी होते हैं वो याद रखिएगा, वो आपके सदस्य होंगे और सब गैर सदस्य होंगे, याद रखिएगा। देखते नहीं विपक्ष अपक्ष की बात होती है। संसद के दोनों सदनों का सत्रवसान जो होता है कौन करता है? तो राष्ट्रपति करते हैं, आप जानते हैं सत्रावसान करते हैं, दोनों का करते हैं, दोनों सदन का, बैठक कहिए सत्रावसान कहिए, जो कर सकते हैं। भारत की संसद का उद्घाटन कब हुआ? तो याद देखिए 1927 में हुआ था। तो अगर आपसे ये पूछेगा, पूछता भी है कि 1927 में क्या हुआ था, तो भारत की संसद का उद्घाटन हुआ था, ये फाइनल याद रखेंगे। संविधान लागू होने के बाद सर्वप्रथम त्रिंकुश संसद का गठन कब हुआ था? तो याद रखिएगा 1989 में हुआ था त्रिंकुश। त्रिंकुश में अगर देखा जाए ना तो राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा, ऐसे तीनों को बोला जाता है, तो ऐसे आप जोड़ सकते हैं, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन इसी में डायरेक्ट इतना नहीं पूछेगा, त्रिंकुश वर्ड पूछेंगे नहीं पूछेंगे, बस इतना ध्यान रखिएगा। 1989 में हुआ था फाइनली एक तरह से, तो 1989 में हुआ था। और लास्ट आपका है कि अस्थायी सदन संसद भारत में कब तक अस्तित्व में रहा? तो 17 अप्रैल 1952 में रहा था। एक अधिवेशन हुआ था जिसमें हम लोग याद रखते हैं अपने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, जो कि राष्ट्रपति थे, है ना, याद रखिएगा। तो उनका तो हम जानते हैं अस्थायी थे, अस्थायी तो सच्चिदानंद सिन्हा थे। तो ये सब जानकारी आपको मिलता रहेगा, टेंशन नहीं लीजिएगा। तो भारत अस्थायी संसद भारत में कब तक अस्तित्व में रहा? तो 17 अप्रैल 1952 तक रहा था, याद रखिएगा 1952 तक रहा था अस्थायी, ठीक है, वो क्लियर है, वो उनकी जानकारी मैंने एक्स्ट्रा दिया, याद रखेंगे। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं और bye bye, tata, take care. और आप लोगों का सपोर्ट होता है तो अच्छा लगता है, दिल से thank you. और PDF आपसे 1 से 2 दिन में या रात तक आपको भेज दिया जाता है, आप टेंशन ना लेंगे, आपको जो भी बोला जा रहा है वो दिया जाएगा, बस आप थोड़ा वेट कीजिए, क्योंकि आप सपोर्ट करेंगे तभी तो मन लगता है, है ना। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। और मैं एक बात बोलना चाहता हूँ, मैं दोस्त बोलूँ या स्टूडेंट बोलूँ या ऑल सब्सक्राइबर बोलूँ या सब्सक्राइबर फैमिली बोलूँ, सब मेरे लिए बराबर हैं और सब मेरे लिए बहुत अच्छे हैं। तो चलिए आज के लिए अच्छे लगते हैं, बाय बाय, टाटा।